Hello students, welcome to our YouTube channel commerce with Kanojia ma'am. Students, आज की जो हमारी वीडियो है ये है part number six video of chapter number four of businessstatistics. Chapter number four का नेम है measuresofdispersion. तो measuresofdispersion चैप्टर की लास्ट वीडियो है lorenz Curve, यानी कि इसके अंदर हमने पांच पार्ट में सारे मेथड पढ़ लिए। लास्ट में हम कर्व वाला मेथड भी हमारा रहता है, वो आज हम इस वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए student, without getting late let's start today's topic Lorenz curve. तो देखिए, it is a graph graphical method of studying dispersion. In dispersion या जो स्कैटर्डनेस है उसको निकालने का ग्राफिकल मेथड है lorenz Curve, ठीक है। तो अगर आपके पास किसी एग्ज़ाम के अंदर अगर ये क्वेश्चन आता है कि डिस्पर्जन निकालने का ग्राफिकल जो मेथड है उसका नाम क्या है, तो lorenz Curve, ठीक है। Lorenz curve was given by famous statistician Max O. Lorenz. Lorenz curve has great utility in the study of degree of inequality in the distribution of income and wealth between the country. जो inequality है distribution में दो कंट्री के बीच में, कंट्री में जो भी आ, आ, दो कंट्री के बीच में इनकम और वेल्थ के बीच में जो भी जो भी डिफरेंस है, जो भी वेरिएबिलिटी है, वो इसके थ्रू हम जज कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। It is also useful for comparing the distribution of wages, profits etcetera over different business groups. ये और मतलब उस चीज़ के लिए भी यूज़फुल है, डिस्ट्रीब्यूशन जो वेजेस और प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसके डिस्ट्रीब्यूशन में भी डिफरेंस निकालने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। Lorenz curve is a cumulative percentage curve in which the percentage of frequency is combined with the percentage of other items such, such as income, profit, wages, etc. Lorenz curve है क्या है, क्यूमुलेटिव परसेंटेज है, क्यूमुलेटिव परसेंटेज कर्व है जिसके अंदर परसेंटेज ऑफ फ्रिक्वेंसी और जो परसेंटेज ऑफ अदर आइटम, यानी कि देखो आपको क्वेश्चन दे रखा होगा एक्स और एफ वाला, तो एक्स की भी फ्रिक्वेंसी निकालोगे वो होगा परसेंट, आप क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकालोगे और फिर उसकी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी की परसेंटेज निकालोगे, और एफ की भी ऐसे निकालोगे, उन दो, उन दोनों को क्या करोगे फिर कंपेयर करोगे, ठीक है। देखो कैसे बनाते हैं lorenz Curve की कंस्ट्रक्शन। देखिए क्वेश्चन आता है आपके पास, lorenz Curve क्या है, define its construction and draw it, ठीक है। और एक क्वेश्चन भी आएगा ऐसा करने का। तो देखिए स्टूडेंट्स, Construction of Lorenz curve. Following steps are used while drawing a Lorenz curve. First one is the size of items, variable values and frequency are both cumulated. यानी कि जो x और f की वैल्यू दे रखी हो ना, दे रखी है ना आपको, उसको क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में चेंज कर लेना है आपको, ठीक है। दोनों को, जैसे अपन पहले सिर्फ फ्रिक्वेंसी को क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में चेंज करते हैं ना, इसमें आइटम को भी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में चेंज करना है, ठीक है। एक एग्जाम्पल के साथ साथ समझाती जाती हूँ तभी आपको समझ में आता जाएगा। देखो ये क्वेश्चन दे रखा है आपको, draw a Lorenz curve of data given below. Income दे रखी है सौ, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ, आठ सौ। नंबर ऑफ पर्सन दे रखा है अस्सी, सत्तर, पचास और तीस और बीस, ठीक है। तो यानी कि जो इनकम है वो एक्स है और नंबर ऑफ पर्सन है वो क्या है, वाई है, ठीक है, वो मतलब एफ है। तो अब इनको लिख लो, ये देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, इनको देखो, इनको लिख लो, यहाँ इनकम लिख लो और यहाँ पे नंबर ऑफ पर्सन लिख लो। यहाँ सौ, सौ, दो सौ ये आ जाएगा, यहाँ पे अस्सी, सत्तर, पचास ये आ जाएगा, ठीक है, लिख लिया। अब इनकी मैंने बोला है कि इन दोनों आइटम्स की भी और फ्रिक्वेंसी की भी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकाल लो, क्यूमुलेटिव इनकम निकाल लो। सौ, सौ प्लस में दो सौ, तीन सौ, तीन सौ प्लस में चार सौ, सात सौ, सात सौ प्लस में पाँच सौ, बारह सौ, बारह सौ प्लस में आठ सौ, दो हज़ार, ठीक है। यानी जो टोटल जो इनकम है वो दो हज़ार है, है ना। ऐसे इसका निकाल लो, अस्सी, अस्सी प्लस में सत्तर, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ प्लस में पचास, दो सौ, दो सौ प्लस में तीस, दो सौ तीस, दो सौ तीस प्लस में बीस, दो सौ पचास, ठीक है, निकल गई क्यूमुलेटिव टोटल। अब क्यूमुलेटिव परसेंटेज निकालनी है दोनों की, इसकी भी और इसकी भी। पहले इसकी निकालते हैं, ये सौ है, टोटल दो हज़ार है, सौ टोटल ऐसे निकालते हैं ना परसेंटेज अपन, जितना है उतना उसके अपॉन में टोटल और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ये निकल गई। तो ये आ गई पाँच परसेंट। और ऐसे ही तीन सौ बाई दो हज़ार बाई हंड्रेड, पंद्रह और पैंतीस, साठ, सौ, ये आ गई परसेंटेज। ऐसे इसकी परसेंटेज निकल गई। इसका टोटल है ढाई सौ, तो अस्सी बाई ढाई सौ मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, दो परसेंट, बत्तीस परसेंट आ गई। डेढ़ सौ बाई ढाई सौ मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, साठ परसेंट आ गई। ऐसे सबकी परसेंटेज निकाल लिया आपने। तो देखो क्या है फर्स्ट में, the size of the items and frequencies are both cumulated, cumulated कर दी दोनों को। Taking grand total for each as hundred, total grand total लेना है। Percentage are obtained for these various cumulative values, percentage निकाल लिया अपन ने, इतना काम कर लिया। आगे देखो, cumulative frequencies are plotted on X axis while cumulative items are plotted on Y axis. यानी ये देखो जो ये क्यूमुलेटेड परसेंटेज है पाँच, पंद्रह, पैंतीस, साठ, सौ, बत्तीस, साठ, बत्तीस, साठ, अस्सी, बानवे, सौ, ये क्या है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे रख दो, यानी कि परसेंटेज ऑफ पर्सन नीचे आ जाएगी एक्स एक्सिस पे, परसेंटेज ऑफ इनकम देखो ऊपर वाई एक्सिस पे, ठीक है। आगे देखो प्लॉट कर दिया हमने। थर्ड है on both the axis we start from zero to hundred and both X and Y axis take the values from zero to hundred. देखो जो वैल्यू है दोनों एक्सिस पे हमने जीरो से हंड्रेड तक की ली हुई है, यहाँ पर भी जीरो से हंड्रेड तक की ली हुई है, ठीक है। आगे देखो fourth, draw diagonal line y is equal to x, जिसमें ओरिजिन जीरो जीरो को सौ सौ से मिलाना है, और इस लाइन को बोलेंगे, ये लाइन कहेगी ओ पी, और ओ पी लाइन को हम बोलेंगे लाइन ऑफ इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। यानी कि यहाँ पर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। Any point on this line shows the same percent of x and y. इस लाइन पे कोई भी पॉइंट अगर, अगर अराइज होगा, आएगा ना, तो उसको x and y same show करेगा कि अब एक्स की वैल्यू और वाई की वैल्यू सेम है। ये देखो हमने ये लाइन ओ पी यहाँ से जीरो जीरो से सौ सौ पे मिला दी, ये है लाइन ऑफ इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, हो गया इतना। आगे देखिए fifth, plot the percentage of the cumulative values on the graph and a curve is obtained by joining different points is called Lorenz curve. फिर जो आपको आपने परसेंटेज निकाली थी ना, उन दोनों परसेंटेज को आप प्लॉट कर दो उसके ऊपर, अपने ग्राफ के ऊपर, और एक कर्व बनेगी उससे, वो बोल वो कहलाएगी Lorenz curve. Closeness of the Lorenz curve to the line of equal distribution shows lesser variation. अगर वो लाइन ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन के जो इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन के लाइन के पास होगी तो वेरिएशन कम होगी, अगर दूर होगी तो वेरिएशन ज़्यादा होगी, ठीक है। अब देखो बताती हूँ, सबसे पहले देखो इनकम परसेंटेज हमने लिखी है यहाँ से, तो इनकम परसेंटेज है पाँच, अरे एक मिनट, ये दोनों चीज़ दिखी है तो ऐसे क्या करूँ, रुको। इनकम परसेंटेज है पाँच और जो दूसरी परसेंटेज है हमारी, यानी number of person percentage, person percentage, percentage of person है बत्तीस, तो पाँच और बत्तीस को प्लॉट कर देंगे। देखो ये इनकम यहाँ यहाँ पे आ गया दस से नीचे हो गया पाँच, ये यहाँ पे बीच में पाँच आ गया और बत्तीस आएगा यहाँ पे, तो ये प्लॉट हो गया इनकम।
थोड़ा सा इधर आएगा, ये, ये आ गया पाँच और बत्तीस इधर आ गया। ऐसे ही आगे सारे प्लॉट कर लोगे ना तो यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर ऐसे ऐसे आएंगे, और फिर इनको जब मिला दोगे आप तो यहाँ पे Lorenz Curve बन जाएगी। तो जितनी ज़्यादा Lorenz Curve और रुको, जितना ज़्यादा line of equal distribution and Lorenz curve में डिफरेंस होगा, इन दोनों के बीच का डिफरेंस, उतना ज़्यादा वेरिएशन होगा। अगर ये बिल्कुल पास होगी तो वेरिएशन कम होगा, दूर होगी वेरिएशन ज़्यादा होगा, और दूर होगी तो और ज़्यादा वेरिएशन होगा, ठीक है। तो जो डिस्पर्जन है वो यहाँ से पता चल जाएगा अपना कि Lorenz curve line of equal distribution के जितने पास होगी उतना जो है वेरिएशन और डिफरेंस कम होगा, जितने ज़्यादा दूर होगी उतना ज़्यादा मतलब ज़्यादा वेरिएशन होगा, ठीक है। एक और एग्जांपल कर लेते हैं। Show inequality in wages in two different firm using Lorenz curve from following data. देखिए सबसे पहले वेजेस दे रखे हैं अपने को पचास से सत्तर, इसकी मिड वैल्यू निकाल लेंगे। यहाँ पर मैं पहले क्वेश्चन समझा देती हूँ, फिर उसके बाद आपको वो बनाना सिखाऊंगी। ये देखो वेजेस हैं, ये लिख दिए, इसकी मिड वैल्यू निकाली फिफ्टी प्लस में सेवेंटी प्लस में डिवाइडेड बाय टू, ये निकल गई, ये मिड वैल्यू निकल गई। इससे क्यूमुलेटिव वेजेस निकलेंगे साठ प्लस साठ, साठ प्लस में अस्सी, एक सौ चालीस, चालीस प्लस में सौ, दो सौ चालीस, ये निकल गई। इसकी परसेंटेज निकाल लो, साठ डिवाइडेड बाय टोटल पाँच सौ हो गया, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड हो गया, जीरो से जीरो कट गई और यहाँ पे आ गया बारह, काट के इसको सिक्सटी को काटोगे पाँच से बारह आ जाएगा, बारह परसेंट आ गई। ऐसे सबके निकाल लोगे आप, ठीक है। आगे है number of workers, twenty, fifteen, twenty, twenty five, twenty. अब क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकाल लो ऐड करके, और इसका जो है हंड्रेड से डिवाइड करके, ये सेम ही आई क्योंकि नीचे भी हंड्रेड है, ठीक है। आगे ये दूसरी वाली बी के लिए ये निकाल लो, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकाल लो, परसेंटेज निकाल लो, निकाल ली, इतना हो गया। अब देखो <clears throat> यहाँ पर क्या करना है उन्हें को, यहाँ पर परसेंटेज ऑफ वेजेस लिखना है, यहाँ पर परसेंटेज ऑफ वर्कर लिखना है, ठीक है। वही वही जीरो से सौ तक, जीरो से सौ तक कर लेना है, ओ पी को मिला देना है, ठीक है। फर्म ए को जो, फर्म ए की जो वेजेस से और जो वर्कर हैं उनकी जो परसेंटेज निकली है क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी की, उसको यहाँ प्लॉट कर लेंगे, यहाँ पर प्लॉट करके यहाँ पर, यहाँ पर वो आ जाएंगे, ठीक है। और फर्म बी को यहाँ प्लॉट कर लेंगे, ठीक है। दोनों को इसको भी मिला देंगे, इसको भी मिला देंगे, तो दोनों का अब तो देखो, अब देखो फर्म ए और फर्म बी से, फर्म ए में तो ज़्यादा वेरिएंस नहीं है, मतलब कम वेरिएंस है, डिफरेंस वेरिएशन जो है कम है इसके अंदर फर्म ए में, और फर्म बी में जो वेरिएशन है वो ज़्यादा है। क्यों?
क्यों ज़्यादा है भाई? इसलिए ज़्यादा है क्योंकि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन लाइन से फर्म ए तो पास है, यानी वेरिएंस वेरिएशन इसमें कम है, और फर्म बी दूर है, यानी इसमें वेरिएशन ज़्यादा है। ठीक है, तो it is obvious from the above figure that inequality in the distribution of wages are more in firm B. तो इनइक्वालिटी फर्म बी में तो ज़्यादा है, डिफरेंस ज़्यादा है, और देन इन फर्म ए। ठीक है, क्योंकि फर्म बी की जो लाइन है, lorenz Curve है, वो दूर है, मतलब जितना ज़्यादा डिफरेंस है इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन लाइन से उसका, इसलिए वो क्या है, ज़्यादा इनइक्वालिटीज़ ज़्यादा है फर्म बी में, ज़्यादा डिफ्रेंशिएट करती है। ठीक है, तो ये समझ में आ गया होगा स्टूडेंट आपको। अ, मैंने दो आपको एग्जाम्पल कराए हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चन कराए हैं, जिससे आगे आपको lorenz Curve बनवाई है। तो उससे आपको समझाया है कि अगर equal line, equal distribution line है उस और lorenz Curve है, उन दोनों में जितना ज़्यादा डिफरेंस होगा उतना ज़्यादा ही, अ, दोनों के जो आइटम्स के अंदर डिफरेंस होगा, और जितना कम डिफरेंस होगा उतना ही दोनों के आइटम में इनइक्वालिटीज़ कम होगी। ठीक है, तो आई होप स्टूडेंट आज की जो वीडियो थी अपनी lorenz Curve वाली आपको समझ में आई होगी। lorenz Curve क्या है, कंस्ट्रक्शन कैसे की जाती है lorenz Curve की, आपको ये समझ में आया होगा स्टूडेंट, और कैसे बनाना है लॉरेंस, lorenz Curve का जो डायग्राम है, lorenz Curve कैसे डिपिक्ट करनी है आपको, तो वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर स्टूडेंट आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपका टॉपिक क्लियर हुआ हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, commerce with kanojia mam. Thank you students.